नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज के इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत उत्तर प्रदेश से। जी हां, उत्तर प्रदेश में राजनीतिक गलियारों का माहौल गर्म है। दरअसल कई मुद्दे इस वक्त उत्तर प्रदेश में चल रहे हैं और जिस तरह से उत्तर प्रदेश का माहौल दिख रहा है, इसका असर देश की सियासत पर दिखता नजर आ रहा है। जी हाँ, सीधे-सीधे तौर पर यह देखा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में ज्ञानवापी मस्जिद का मामला हो, आजम खान का मामला हो या फिर मुसलमानों का मामला हो, मस्जिद का मामला हो, सीधे तौर पर उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें, देखिए काशी में जिस तरह से ज्ञानवापी मस्जिद का मामला है वो वहां से उठा है, लेकिन इसकी चर्चा पूरे देश भर में होती नजर आ रही है। फिलहाल हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में मुसलमानों के उस बड़े चेहरे के बारे में जिसकी चर्चा आज हर कोई कर रहा है, जिसको लेकर आज हर किसी के मन में सवाल है और सवाल ये कि आजम खान का अगला कदम क्या होगा और आजम खान क्या वाकई का-, समाजवादी पार्टी के साथ जुड़े रहेंगे, अखिलेश यादव के साथ जुड़े रहेंगे, या फिर अब उन्होंने मन बना लिया है कि अब नई शुरुआत और नए नए तरीके से किसी और के साथ जुड़ेंगे। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि नई शुरुआत की कोशिश आजम खान कर सकते हैं, क्योंकि आजम खान से मुलाकात करने देखिए अखिलेश यादव नहीं गए। यहाँ पर आपको चीज़ों के बारे में ये भी समझाने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से एक के बाद हमने एक के बाद एक ये देखने को मिला कि अखिलेश यादव ने धीरे-धीरे खुद आजम खान से दूरी बनानी शुरू कर दी। ईद का त्यौहार पूरे देश में मनाया गया, लेकिन ईद के त्यौहार की शुभकामनाएं देने अखिलेश यादव आजम खान के परिवार से मुलाकात करने नहीं गए जाते हैं, बधाई नहीं देते, ना आजम खान से जेल में मिलने जाते हैं। और तो और आजम खान जेल से रिहा हुए, उनके समर्थक आजम खान से मिलने आते हैं, लेकिन अखिलेश यादव उनके घर नहीं जाते। तो ऐसे में दे देखा जा रहा है कि आजम खान ने तो अखिलेश यादव से दूरी बना ली है, लेकिन अखिलेश यादव ने भी आजम खान से दूरी बना ली है। हालांकि वो बात अलग है, अखिलेश यादव ने ट्वीट करके आजम खान का स्वागत किया है। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि खाई अब खिंच चुकी है और जो 36 का आंकड़ा अखिलेश और आजम खान के बीच देखने को मिल रहा है, वो सीधे-सीधे तौर पर यह बता रहा है कि आजम खान अब नहीं चाहते अखिलेश यादव से कोई रिश्ता रखना। भाई रखे भी क्यों, क्योंकि जिसने इस्तेमाल किया है आजम खान का मुसलमानों का, ऐसे में सीधे तौर पर आजम खान अब मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पूरी तरह से तैयार है। हालांकि ये माना जा रहा है कि, अ, ओवैसी के साथ तो आजम खान की नज़दीकियां बढ़ रही हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि बसपा का अचानक से आजम खान की तरफ रुख करना ये बताता है कि उत्तर प्रदेश में ब-, बसपा यानी बहुजन समाजवादी पार्टी जो है वो दो फैक्टर पर काम कर रही है, एक डी और एक एम। डी यानी दलित, एम यानी मुस्लिम। डी और एम फैक्टर, इसका लोकसभा चुनावों पर कितना असर पड़ेगा, उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटों पर कितना असर पड़ेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन ये देखा जा रहा है कि यूपी विधानसभा चुनाव के समय मायावती की मायावती का जो रोल है, बसपा का जो रोल है, वो बहुत बड़ा रोल देखने को मिला। पर्दे के पीछे रहकर बीजेपी की जो मदद बसपा ने की है, ये बात समाजवादी पार्टी जानती है। ऐसे में मुसलमानों का बड़ा चेहरा बसपा के पास नहीं है, तो ajam khan को अपने साथ मिलाने की कोशिश मायावती करती नजर आ रही है और जिसका फर्क आने वाले समय में जरूर देखने को मिल सकता है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक ले इजाजत दीजिए, नमस्कार।